हेलो एवरीवन, नमस्कार आप सभी को, राधे राधे। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है कि आप बहुत बहुत अच्छे होंगे। टेस्टबुक के इस SuperCoaching platform पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आइए दोस्तों, हम लोग हमारे आज के इस सुपर सेशन की शुरुआत करते हैं। Good evening to all of you. नमस्कार, प्रणाम, आदाब, अभिनंदन। तो प्यारे दोस्तों, अगर आप लोग हमारे इस प्लेटफॉर्म पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ इस प्लेटफॉर्म को सब्सक्राइब करिएगा, पास में बेल आइकन है उसे भी प्रेस करिएगा। सो आइए आज के इस सुपर सेशन की शुरुआत करते हैं। Good evening to all of you. और सबसे पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर क्या रहेगा, हम रिलेटेड आज बात करने वाले हैं Computer Hardware के, <clears throat> हम रिलेटेड बात करने वाले हैं कंप्यूटर इनपुट और आउटपुट डिवाइसेस के। हार्डवेयर टॉपिक जब पढ़ते हैं तो इनपुट आउटपुट टॉपिक न जाने अपने आप ही करीब आ जाता है और इसको जल्दी समझ भी लेते हैं हम लोग। एकदम साधारण सी बात है कि हार्डवेयर और एक सॉफ्टवेयर, सॉफ्टवेयर वो है जिसको आप लोग हाथ लगा के देख, हाथ लगा के देख नहीं सकते हैं, वो सॉफ्टवेयर है। जैसे मान लेते हैं कि मैं कहता हूँ ये ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो ये ऑपरेटिंग सिस्टम कहाँ है सर? दिखाई तो नहीं दे रहा है, मतलब दिखाई दे रहा है, इसको छू तो नहीं सकते हैं, कहूँ कि पकड़ के ये रहा ऑपरेटिंग सिस्टम, ये नहीं, मैं बस बता सकता हूँ कि हाँ ये ऑपरेटिंग सिस्टम है, इसमें ये यूज़र इंटरफेस है, ये मैं बस केवल बता ही सकता हूँ जिससे आप केवल समझ सकते हैं और आप फील कर सकते हैं इस चीज़ को। लेकिन हार्डवेयर वो जिसको आप लोग टच कर पा ही रहे हैं, इसके अंदर आपके इनपुट डिवाइसेज हैं बहुत सारे और बहुत सारे आपके पास में आउटपुट डिवाइसेज हैं। तो पहले एक बार आप लोगों को मैं दिखा देता हूं कि कौन-कौन से आपके पास में इनपुट डिवाइस है और कौन-कौन से आपके पास में आउटपुट डिवाइस है। उसके बाद में हम लोग रिलेटेड क्या करने वाले हैं उसके कुछ एमसीक्यू लगाएंगे, जिससे हम लोगों को ये टॉपिक बहुत ढंग से क्लियर हो जाए। बहुत मुश्किल टॉपिक है नहीं, यहाँ से एक आधा सवाल, एक क्वेश्चन आपका एग्जाम में बन ही जाता है, लगभग लगभग एक से कई बार ज़्यादा भी बन जाता है। इनपुट डिवाइस से ज़्यादा सवाल बनते हैं एक्चुअली, क्योंकि इनपुट डिवाइस थोड़े से ज़्यादा है कंपैरिजन इसके आउटपुट के, ठीक है। सो, सबसे पहली और इम्पॉर्टेंट बात हमारे पास में जो है ना वो क्या रहने वाली है, आप <clears throat> हाँ जी इनपुट डिवाइसेस की बात करते हैं हम लोग। यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ, आप लोगों को अगर याद है तो आप मुझे बताइएगा कि कौन-कौन से आपके पास में जो है ना इनपुट डिवाइस होते हैं, कौन-कौन से इनपुट डिवाइस है आपके पास में। तो इनपुट डिवाइस आप लोगों ने मुझसे अगर पहली क्लास ली है तो देखो बिल्कुल पहली बार पढ़ रहे होंगे तो बहुत सारे इनपुट डिवाइस आ जाएंगे। पहले भी अगर आप पढ़ चुके हो मुझसे तो आप लोगों ने यहाँ पे तकरीबन 17-18 के आसपास इनपुट डिवाइस पढ़ रखे होंगे ऑलरेडी। उन्हीं 17-18 इनपुट डिवाइस को आप लोगों को इस क्लास के अंदर रिवाइज करना है अभी। सो चलिए हम लोग रिवाइज करते हैं। सबसे पहला हमारे पास में जो इनपुट डिवाइस आता है जिसका नाम हमारे पास में आता है क्या, कीबोर्ड आता है। अब ये कीबोर्ड जो है ना इसको आप लोग अपने तौर पे प्राइमरी इनपुट डिवाइस कहा करते हैं, इसमें कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। ये प्राइमरी इनपुट डिवाइस है आपके पास में, ठीक है ना, प्राइमरी इनपुट डिवाइस।
अच्छा, ये प्राइमरी इनपुट डिवाइस है, ये तो बात समझ में आती है, पर इस कीबोर्ड का नक्शा क्या है, इस कीबोर्ड का दिखाई अगर दे ये तो कैसा दिखाई दे रहा होगा हमें। ये कीबोर्ड है आपका, ये रहा, ठीक है ना, ये कीबोर्ड है, ये कीबोर्ड है और इस कीबोर्ड के अंदर आपके पास में स्टैंडर्ड कीबोर्ड के अंदर 104 कीज आप लोगों को दिखाई देती है। <clears throat> स्टैंडर्ड कीबोर्ड जो है ना उसके अंदर आप लोगों को 104 कीज दिखाई देती है, 104 की होती है स्टैंडर्ड कीबोर्ड में। मल्टी फंक्शन कीबोर्ड है, उसके अंदर 104 भी हो सकती है, 108 भी हो सकती है या इससे ज़्यादा भी हो सकती है आपकी, ठीक है। वो मल्टी फंक्शन कीबोर्ड अलग है, लेकिन ये स्टैंडर्ड कीबोर्ड है, स्टैंडर्ड कीबोर्ड के अंदर 104 कीज होती है आपकी, जिसके अंदर कुछ कीज़ का इंपॉर्टेंट काम भी है हमारे पास में, जो एग्जाम के लिए ज़रूरी होता है। जैसे कि आपके पास में यहाँ कॉर्नर में एक की होती है जिसका नाम आपके पास में है एस्केप की। एस्केप का मतलब होता है to exit from any program, to exit from any program, to exit from any program. हर किसी प्रोग्राम से अगर आप लोगों को बाहर निकलना है, बाहर जाना है, तो आप लोगों को किस की का जरूरत पड़ेगा, तो आप लोगों को एस्केप की का जरूरत पड़ेगा। एस्केप का मतलब क्या है, to exit from any program, ठीक है। चलिए सर, ये बात हुई। इसके बाद में दूसरा आपके पास में आते हैं फंक्शन की होते हैं, ठीक है ना। दूसरे आपके पास में होते हैं फंक्शन की। अच्छा, फंक्शन की कीबोर्ड के अंदर टोटल कितने होते हैं सर? फंक्शन की आपके कीबोर्ड में F1 से लेके F12 तक, यानी कि टोटल 12 फंक्शन की है आपके पास में, ठीक है ना। अच्छा, ये 12 फंक्शन की है, अगर आप लोग इनकी बात करते हैं तो 12 फंक्शन की का भी अलग अलग यूनिक काम है आपका। जैसे कि आपके पास में F1 होगा तो ये किसके लिए होता है, F1 आपका हेल्प के लिए हो जाता है। F2 जो होता है ना आपका, वो किसके लिए होता है, F2 आप लोग कर देते हो रीनेम के लिए यूज़, ठीक है ना, कोई फोल्डर का नाम बदलना है तो। F3 आप लोग किस लिए यूज़ कर दिया करते हो, F3 आप लोग यूज़ किया करते हो सर्च बार के लिए, ठीक है ना, सर्च ऑपरेशन करने के लिए। F4 किस लिए किया करते हो आप लोग, तो F4 जो है ना आप लोग ये यूज़ किया करते हो लास्ट एक्शन को रिपीट करने के लिए, ठीक है ना, लास्ट एक्शन को रिपीट करने के लिए, लास्ट एक्शन को रिपीट अगर करवाना चाहते हो तो उसके लिए, या आप ये कह सकते हो कि F4 जो है ना एल्ट के साथ अगर यूज़ किया जाए, एल्ट प्लस में F4, तो आप लोग क्लोज कर देते हो, कोई टैब को क्लोज करना चाहते हो तो आप F4 का इस्तेमाल वहां कर लेते हो, ठीक है। अच्छा, उसके बाद में ऐसे ही आपके पास में फिर फंक्शन की में F5 आता है। F5 में आप लोग क्या कर लेते हो, रिफ्रेश कर लिया करते हो, ठीक है ना, रिफ्रेश कर लेते हो, या आप लोग कर लिया करते हो क्या, रीलोड कर लिया करते हो, या तो रिफ्रेश करोगे या रीलोड करोगे, या आप लोग और क्या काम करते हो, या आप लोग F5 का काम जो है ना आप स्लाइड शो भी चलाते हो इससे, ठीक है ना, इससे आप लोग क्या चलाते हो, <clears throat> स्लाइड शो। स्लाइड शो जो है ना आपकी पावर पॉइंट की स्टार्टिंग से ही चलाना चाहते हो ना तो आप लोग F5 की का इस्तेमाल कर लेते हो, ठीक बात है। हाँ जी बिल्कुल सही लिख रहे हो। गुड इवनिंग बेटा, सभी को गुड इवनिंग, ठीक है ना। <clears throat> कैसे हैं सर आप? मैं बिल्कुल अच्छा हूँ बच्चा, आप भी उम्मीद है कि बहुत अच्छे होंगे सारे। चलिए तो आगे बढ़े, अगली बात करें। अगली बात F6 है। F6 का मतलब क्या है कि URL एक्टिव करना हो अगर आपको, ठीक है ना, URL एक्टिव, अगर आपका URL एक्टिव करना हो आपको, यानी कि यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, URL को अगर एक्टिव करना हो ब्राउजर के अंदर, तो आप लोग इसका इस्तेमाल क्या करते हैं, तो F6 का इस्तेमाल करते हो आप लोग।
F7 किसका इस्तेमाल करते हो आप लोग? तो F7 जो है ना हम लोग इस्तेमाल किया करते हैं डियर स्पेलिंग चेक करने के लिए, ठीक है ना। स्पेल चेकर होता है ये आपका, तो स्पेल चेक करने के लिए इसका इस्तेमाल करते हो। F8 use क्या करते हो आप लोग बूटिंग की के रूप में, ठीक है ना, ये बूटिंग की होती है आपकी, तो बूटिंग की के रूप में इसका इस्तेमाल करते हो। F9 किस लिए यूज़ किया करते हो आप लोग? वर्ड के अंदर पेज रिफ्रेश करने के लिए होता है ये, वर्ड में पेज रिफ्रेश करने के लिए होता है ये, ठीक है ना, पेज रिफ्रेश करने के लिए इसका इस्तेमाल किया करते हो आप लोग। और F10 किस लिए यूज़ किया करते हो आप लोग? मेन्यू बार, मेन्यू को एक्टिवेट करने के लिए, ठीक है ना, मेन्यू को एक्टिव करने के लिए आप लोग इसका इस्तेमाल करते हो। F11 किया करते हो यूज़ आप लोग फुल स्क्रीन के लिए, ठीक है ना, फुल स्क्रीन के लिए आप लोग यूज़ किया करते हो F11 को। और आप लोग फाइनली F12 जो है ना उसका इस्तेमाल किया करते हो किसके लिए? सेव एज के लिए। तो ये तो आपकी फंक्शन की है जिनकी सीक्वेंस आप लोगों को ऐसे क्रमागत दिखाई देगी यहाँ पे, ठीक है ना, F one two three four five six seven eleven twelve, ठीक है ना, ऐसे टोटल आपको दिखाई देगी ये वाली। सही है सर। अच्छा, इसके बाद में हमारे पास में और की कौन सी होती है? यहाँ पे एक की होती है जिसका नाम है टैब, और यहाँ पे एक की होती है जिसका नाम है स्पेस। ये दोनों की आपके, अगर आप वर्ड के अंदर बैठे हो तो लगभग एक जैसा काम करवाने में आपकी मदद करवा देगी डियर, ठीक है ना। <clears throat> आपकी बैंक वाली क्लास ऑफलाइन <clears throat> ले रहे हैं, बहुत अच्छा पढ़ाते हैं आप, बहुत बहुत शुक्रिया। हाँ, गुड इवनिंग फ्रॉम कश्मीर, ठीक है, गुड बेटा, ठंडी ठंडी गुड मॉर्निंग है, गुड मॉर्निंग है, इवनिंग है क्या? हाँ सॉरी, पढ़ा मैंने, इवनिंग ही है। तो हाँ, क्या कह रहा था कि आ, ये आपका टैब हुआ और ये आपका जो है ना स्पेस की हुआ। अब ये दोनों की क्या काम कर रहे हैं, देखो अगर आप लोग टैब वर्ड के अंदर बैठे हो कुछ लिख रहे हो, तो अगर आप लोग खाली स्पेस दबाओगे तो स्पेस दबाने से तो एक सिंगल स्पेस आएगा। टैब का मतलब है कि चार स्पेस जितना एक स्पेस दे दोगे आप लोग, मतलब एक ही बार में स्पेस दे दोगे ये, ठीक है ना। तो इसको हम लोग देखते हैं अगले पन्ने के ऊपर हमारा, ठीक है। तो हाँ, टैब, टैब जो है ना वो चार स्पेस के बराबर होता है आपका, ठीक है ना, चार स्पेस के बराबर होता है, बराबर बराबर ही होता है आपका ये, ठीक है। <clears throat> चलिए इसके बाद में और क्या यूज करते हो आप लोग, और इसके बाद में आपके पास में बटन होता है कैप्स का होता है, कैप्स लॉक की बात करते हो आप लोग। अच्छा, कैप्स लॉक हुआ या आपके पास में बटन देखा जाए तो नम लॉक हुआ, ठीक है ना, कैप्स लॉक हुआ, नम लॉक हुआ, ठीक है। और आपके पास में जो बटन है ना, कैप्स लॉक है, नम लॉक है, और एक होता है आपका स्क्रॉल लॉक होता है, ठीक है ना, स्क्रॉल लॉक होता है। तो ये जो तीनों बटन है ना आपके, इन तीनों बटन का आप लोग यूज किया करते हो किसके लिए, इन तीनों को आप लोग टोगल की के रूप में जाना करते हैं, ध्यान रखिएगा। ये तीनों की जो होती है ना आपकी टोगल की होती है। टोगल की का मतलब क्या है कि एक बार बटन दबाओगे, एक बार दबाया तो ऑन, दूसरी बार दबाया तो off, on off on off ऐसे होते गए ये, ठीक है। इनको आप टोगल की के नाम से जानते हो, कैप्स लॉक, नम लॉक और स्क्रॉल लॉक, ठीक है। चलिए इसके बाद में अगली बात पे बात करते हैं हम लोग यहाँ पे। सो, ये तो बटन होगी हमारी, ठीक है। उसके बाद में हमारे पास में यहाँ पे इंपॉर्टेंट आती है डायरेक्शन की, ठीक है ना, डायरेक्शन की। इनको डायरेक्शन की भी कहते हो, इनको आप लोग कहा करते हो नेविगेशन की भी कहा करते हो, ठीक है ना। कीबोर्ड के अंदर ना नेविगेशन की भी कहा करते हैं, इनको गेम की भी कहा करते हैं, ठीक है ना, गेम की भी कहा करते हो आप लोग। और इनको आप लोग जो है ना वो गेम की के अलावा स्क्रॉल की भी कहा करते हो, ठीक है ना, स्क्रॉल की भी कहते हो। ये आप लोगों को चार ऐसी एक साथ में दिखाई देती होंगी, ये ऐसे ऐसे, ठीक है ना, लेफ्ट राइट टॉप बॉटम वगैरह के लिए। तो इनके ये नाम हो सकते हैं आपके, ठीक है। इसके अलावा आपके कीबोर्ड के अंदर जो है ना एल्ट की होती है, ठीक है ना, एक साथ में आपको C T R L control की होती है, एक आपके पास में होती है शिफ्ट की होती है। इन तीनों को आप लोग जो है ना मॉडिफायर की के नाम से जानते हो, ठीक है ना। इन तीनों को आप लोग मॉडिफायर, मॉडिफायर की के नाम से जाना करते हो आप लोग तीनों को। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। बाकी आपके पास में बहुत बेसिक की होती है, जैसे कि आपके पास में होम है पहले पन्ने के लिए, एंड है लास्ट पन्ने के लिए, ठीक है ना, पेज अप होता है एक, ठीक है ना, पेज अप है जिसमें ये काम कर देती है एक्चुअली, ठीक है। एक आपका पेज डाउन होता है, आपका पेज डाउन होता है आपका, ठीक है ना, पेज डाउन और नीचे लाने के लिए होता है, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा आपके कीबोर्ड के अंदर एक बटन और होती है जिसका नाम है एंटर। एंटर का काम होता है न्यू लाइन के लिए, न्यू लाइन, अगली लाइन में जाने के लिए, या इसका मतलब ओके भी होता है कि हाँ ठीक है हो गया, डन, इसके लिए भी ये यूज़ किया करते हो आप लोग। अच्छा सर, इसके अलावा और क्या हो सकता है कीबोर्ड में? और कीबोर्ड में इस एंटर के ऊपर एक बटन होता है जिसका नाम है बैक स्पेस, बैक स्पेस, और एक बटन आपका होता है डिलीट। ये दोनों ना थोड़ा सा सिमिलर होते हैं पर हल्का सा फर्क है। ये कर्सर हुआ, इस कर्सर के लेफ्ट साइड का डेटा को अगर आपको हटाना हो ना, लेफ्ट साइड का कैरेक्टर कोई हटाना हो तो आप बैक स्पेस का इस्तेमाल करोगे। और इस कर्सर के अगर आपको राइट साइड का डेटा जो हटाना हो ना, राइट साइड का डेटा, तो आप लोग किसका इस्तेमाल करोगे, डेल का इस्तेमाल करोगे। यही इन दोनों में जो है ना आपका फर्क है, इसको याद कर लेना आप लोग, बैक स्पेस और इसका, ठीक है। <clears throat> इंफॉर्मेशन असिस्टेंस के लिए उसका सिलेबस मैंने नहीं देखा, अगर थोड़ा टेक्निकल सिलेबस है तो ये तो हेल्प करेगा ही करेगा, प्लस में मोर देन इसमें थोड़ा एडवांस और आ जाएगा। <clears throat> जहाँ से नाम मुझे दिख रहा है, इसका सिलेबस मैंने देखा नहीं है, एक बार मुझे आप लोग आ, मेरे टेलीग्राम पे इसका सिलेबस शेयर कर देना ताकि मैं और मदद कर पाऊँगा। <clears throat> ठीक है, चलिए तो ये तो बात आपकी हो गई है यहाँ पे। ये सारे ना कीबोर्ड की इंपॉर्टेंट कीज है जिसको आप लोगों को जो है ना वो पता लगाना चाहिए डियर। ऐप पे क्लास तो डियर अभी हरियाणा जीके का चल रहा है, ये क्लासेस करेंगे, जल्दी स्टार्ट करेंगे, जब होगा तब आपको ज़रूर शेयर करूंगा डियर मैं, ठीक है। <clears throat> चलिए सर, ये चीज़ें आप लोगों को समझ में आ गई। और आपके इनपुट डिवाइस कौन से हैं? एक इनपुट डिवाइस तो मैंने चलो बता दिया आप लोगों को, और इनपुट डिवाइस आपके पास में है कीबोर्ड तो था ही था, ठीक है ना। देखो मैं बहुत सारे कीबोर्ड यहाँ पे लिखने डिवाइस लिखने वाला हूँ, सॉरी, ठीक है ना। कीबोर्ड, कीबोर्ड को तो मैंने क्या कहा था अभी आपको, प्राइमरी डिवाइस कहा था, ठीक है ना। अच्छा, और क्या हो सकते हैं आपके, और आपका था माउस, ठीक है ना, माउस, माउस इनपुट डिवाइस हो गया। इसके अलावा और आपके पास में कौन सा है सर, और आपके पास में ट्रैक बॉल है, ठीक है ना, ट्रैक बॉल है। इसके अलावा आपके पास में ओएमआर है। ओएमआर का मतलब क्या है सर, ओएमआर का मतलब है यहाँ पे <clears throat> ऑप्टिकल मार्क रीडर, ठीक है ना, ऑप्टिकल मार्क रीडर। इसके अलावा आपका क्या होता है, ओसीआर होता है, ऑप्टिकल तो है ही है इसके अंदर, ठीक है ना, ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर, ठीक है ना, ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर जिसको पढ़ा करते हो आप लोग, कैरेक्टर रीडर, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा जो होता है आपका, <clears throat> उसके अलावा BCR, bar code reader, bar code reader, ठीक है ना, बार कोड रीडर। अच्छा, इसके अलावा आपके पास में और क्या होता है, MICR, magnetic ink character recognition, ठीक है ना। रिकॉग्नाइजेशन मतलब क्या होता है कि पहचानना। ये ध्यान रखना बैंक में चेक को पढ़ने के लिए होता है ये, स्पेशली बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एमआईसीआर। पेपरों में अक्सर इस एमआईसीआर के क्वेश्चन जो है ना वो देखने को मिलते हैं। बैंक है, बैंक में चेक को पढ़ने के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं। ओएमआर पता ही है, गोले भर के आते हैं ना पेपर में, उसके लिए होता है। ओसीआर कैरेक्टर अगर है तो उसको पढ़ने के लिए है। बीसीआर है, बार कोड रीडर होता है आपका, बार कोड जो होते हैं उसको पढ़ने के लिए है आपका, ठीक है ना। चलो इसके बाद में अगली बात पे हम लोग बात करते हैं यहाँ पे, ठीक है ना, <clears throat> कि एमआईसीआर है, मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्नाइजेशन है, और ये बैंक के अंदर इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है ना। उसने याद नहीं किए, वो पता क्या करता है, वो गूगल पे जाता है, गूगल पे सर्च करता है, जो लिंक आता है उसको कॉपी करता है, पेस्ट करता है। उसकी एक स्किल है, पता क्या है तुम्हें, कुमार भैया की स्किल ये अच्छी है, कंट्रोल सी और कंट्रोल we बहुत अच्छे से जानता है वो, जो तुम नहीं जान रहे हो फिलहाल, तुम भोले बहुत रह रहे। ये बहुत बढ़िया स्किल है, कंट्रोल सी कंट्रोल we, बहुत बढ़िया उम्दा लड़का है वो। <laughs> चलो अगली बात करते हैं हम लोग। तो अगला हमारे पास में है एमआईसीआर तो हो गया, और हमारे पास में इनपुट डिवाइस कौन सा होता है, फिंगरप्रिंट स्कैनर है, ठीक है ना, फिंगर प्रिंट स्कैनर, ठीक है ना, फिंगरप्रिंट स्कैनर है, ठीक है। अच्छा, फिंगरप्रिंट स्कैनर को आप लोग ना बायोमेट्रिक स्कैनर भी कहा करते हो, कई जगह पे आप लोगों को जो है ना वो बायोमेट्रिक स्कैनर के रूप में भी काम आता है ये, ठीक है ना। अच्छा, इसके बाद में जो है ना अगली इंपॉर्टेंट बात क्या है, इसके अलावा और इंपॉर्टेंट बात है S T Y L U S stylus pen, जिससे मैं लिख रहा हूँ, ये भी तो इनपुट डिवाइस ही है। इसके अलावा कौन सा है भैया हमारा, इसके अलावा है माइक्रोफोन, ठीक है ना, माइक्रोफोन जिसको आप लोग माइक कहा करते हो, ये भी तो क्या है एक आपका इनपुट डिवाइस ही है जिससे मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। जिससे वीडियो बन रहा है आपका, वो क्या है आपका, वो है आपका digital camera, digital camera input device है, ठीक है ना, डिजिटल कैमरा, ठीक है ना। हाँ, इसके बाद में आपके पास में और क्या हो सकता है, और आपके पास में वेब कैम भी हो सकता है, ठीक है ना, वेब कैम ये भी क्या है, एक इनपुट डिवाइस है। अच्छा, इसके अलावा और इनपुट डिवाइस कौन सा हो सकता है आपका, और हो सकता है आपके यहाँ पे आ, कौन सा इनपुट डिवाइस भैया, हाँ एडीएफ। एडीएफ का मतलब होता है आपका क्या, ऑटोमेटिक, ऑटोमेटिक डॉक्यूमेंट फीडर, ठीक है ना, automatic document feeder, automatic document feeder जो है ना ये आपका होता है एडीएफ। तो एडीएफ भी आपका एक टाइप का इनपुट डिवाइस में ही आता है, ठीक है। और आपका इनपुट डिवाइस होता है कौन सा, जॉयस्टिक होता है, ठीक है ना, जॉयस्टिक जो गेम खेलने के लिए यूज़ किया जाता है, ये भी आपका इसमें ही आता है। इसके अलावा अकेला स्कैनर है, स्कैनर, स्कैनर है, ये भी एक इनपुट डिवाइस ही है, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा स्कैनर के अलावा ये याद रखिएगा आप लोग, आ, आपका इनपुट डिवाइस और कौन सा है, स्कैनर हो गया, एडीएफ हो गया आपका, लाइट पेन रह गया है, ठीक है ना, लाइट पेन, लाइट पेन भी एक इनपुट डिवाइस है। लैपटॉप के अंदर जो है ना आपका टच पैड होता है, टच पैड, ये भी एक इनपुट डिवाइस है, ठीक है। और कोई तुम्हें याद आ रहा है भैया, बता डालो। स्मार्ट कार्ड रीडर भी होता है, ठीक है, smart card reader, smart card reader है, इसमें पीओएस मशीन वगैरह आती है, सब कुछ आ जाएगा। कोई और ध्यान में आता है तो बता दो, वो हमारा तो बता दिया बहुत पहले ही। Touch pad, touch touch screen नहीं है, हम्म टच स्क्रीन अभी इनपुट आउटपुट दोनों में होती है, बाद में बताएंगे, लेकिन इनपुट डिवाइस कोई और, डिजिटाइजर रह गया एक, हम्म ये कह सकते हो, एक है डिजिटाइजर, जिस पे टैब पे कुछ लिखते हैं वो कंप्यूटर में दिखाई देता है आपका। कीबोर्ड तो सबसे पहला नाम है लिखा हुआ, कीबोर्ड तो इनपुट ही है और आउटपुट कब से आ गया है, मतलब कीबोर्ड आउटपुट होता है, सीरियसली तो आज पता लगा है।
समझ में आ गए ये वाले? Q R quick response code proper device तो नहीं है ना, क्यू आर तो कोड होता है, मतलब वो डिवाइस कहाँ से हो गया? इतनी बड़ी कंफ्यूजन, ये तो बेटा बहुत घनघोर कंफ्यूजन है, ठीक है ना। ऐसी कंफ्यूजन में मत रहा करो, ज़्यादा अच्छा नहीं लगेगा, ठीक है ना। कीबोर्ड अपने कंप्यूटर का सबसे प्राइमरी इनपुट डिवाइस है, और कोई इनपुट डिवाइस हो ना हो, लेकिन ये सबसे ज़रूरी है। बाकी तो तुम्हारे दिमाग का दही करने वाले इनपुट डिवाइस है, ये तो एकदम आसान है। इनपुट डिवाइस कोई पूछे तो कीबोर्ड माउस सबसे पहले बताना ही यही होता है। <clears throat> कोई बात नहीं, फिर तो गुनाह कर दिया, तुम्हारा पूछने का फर्ज है भाई साहब। डिवाइस कर रहे हैं, ओ लेवल लैंग्वेज वगैरह की बात नहीं कर, हम डिवाइसेस की बात कर रहे हैं यहाँ पे। ग्राफिक टैबलेट ये रही, डिजिटाइजर ग्राफिक टैबलेट ही होती है, और ग्राफिक टैबलेट ही होती है और कुछ नहीं होती। ये सारे इनपुट डिवाइस है, और तुम्हारे दिमाग में कोई आ सकते हैं इनपुट डिवाइस जेन्युइन जायज़ हैं तो बता दो, है ना, ना जायज़ तो बताओगे क्या। <clears throat> चलिए स्टार्ट करते हैं आउटपुट डिवाइस पढ़ना। हम्म, ये इनपुट डिवाइस तो सारे हो गए, ठीक है। आउटपुट डिवाइस कहाँ पढ़े? आउटपुट डिवाइस पढ़ते हैं इस जगह पे, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो ले लेना, कोई नया बच्चा है तो। चलो आउटपुट, आउटपुट में कौन सा आता है? पहला मॉनिटर, पहला तो मॉनिटर हो गया। मॉनिटर में अगर बात करते हैं हम लोग तो <clears throat> कौन सा मॉनिटर रहता है? मॉनिटर टीएफटी। टीएफटी का फुल फॉर्म क्या होता है? Thin film transistor. एलईडी पता है फुल फॉर्म, एलसीडी पता है full form, light emitting, light liquid crystal और सीआरटी, ठीक है। इसके अलावा प्रोजेक्टर, इसके अलावा स्पीकर, इसके अलावा प्रिंटर, इसके अलावा प्लोटर। इसके अलावा बताओ कोई और आउटपुट डिवाइस तुम्हारे दिमाग में आ रहा है तो। नहीं, मोडेम नहीं है, प्रिंटर, प्लोटर, वीडियो, हाँ वीडियो ठीक है, मॉनिटर को वीडियो कहते हैं, विजुअल डिस्प्ले यूनिट। इसके अलावा तुम्हारे दिमाग में कोई और आ रहा हो तो बताओ।
हम्म अब मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ input as well as output दोनों, input as well as output IO device. एक है मोडेम, मॉड्यूलेटर डीमॉड्यूलेटर। मोडेम के बाद में आपका आएगा, <clears throat> पहला तो मोडेम हुआ, मोडेम के बाद में आपके पास में आएगा <clears throat> कौन सा, नेटवर्क कार्ड, नेटवर्क कार्ड। <clears throat> इसके बाद में audio video card, audio video card. इसके बाद में और कौन सा हो सकता है आपका, टच स्क्रीन, टच स्क्रीन। इसके बाद में और कौन सा हो सकता है, टच स्क्रीन आपका हो गया, मोडेम हो गया, ऑडियो वीडियो कार्ड हो गया, फैक्स मशीन जिसको कहा करते हो फैसीमाइल मशीन, ठीक है। इसके अलावा कौन सा होने वाला है आपका, ईयरफोन, जिससे आप बात भी कर लेते हो। इसके अलावा network card, audio video card दोनों हो गए ना। हाइब्रिड कंप्यूटर, जिसके अंदर एटीएम आता है, एटीएम के अलावा आईसीयू की मशीनें आती है या पेट्रोल पंप की मशीन आती है, ठीक है। इसके अलावा मल्टी फंक्शन प्रिंटर आता है। ये मल्टी फंक्शन प्रिंटर क्या होता है, जिसमें एडीएफ लगाओ अपने आप डॉक्यूमेंट जाए, जिसके अंदर स्कैनर भी लगा हुआ हो, एडीएफ भी है, स्कैनर भी है, और क्या लगा हुआ हो जिसके अंदर, और जिसके अंदर आपका लगा हुआ होना चाहिए ये प्रिंटर तो होना ही चाहिए। आजकल तो इनमें वाईफाई भी लगाना है, ठीक है ना, इंटरेस्टिंग है, नेटवर्क जुड़ जाता है साथ में। अगला, अगला आपका हो सकता है कैमकोडर। कैमकोडर कैमरा ही है पर साथ में स्क्रीन लगी हुई है, ठीक है। तो <clears throat> ये है आपका माइक्रोफोन, बेटा माइक्रोफोन इनपुट है, ये रहा, इस माइक को ही माइक्रोफोन कहते हो आप, केवल इनपुट है। प्लोटर आउटपुट डिवाइस, तो प्लोटर आउटपुट ये बता तो दिया। अच्छा वो पूछा है एक ने प्लोटर क्या है, प्लोटर आउटपुट है।
हैंडसेट सर क्या होता है? हैंडसेट अगर आप मुझसे पूछते हो, अगर आप हैंडसेट का मतलब यहाँ पे आप लोग जिससे आप बात कर पाते हो तो वो बहुत है, इनपुट आउटपुट दोनों में आता है, वो एक हाइब्रिड का टाइप हो गया आपका, ठीक है। हैंडसेट मोबाइल की बात करो तो बोथ के अंदर आता है। हाइब्रिड कैमरा कह दो या चाहे <clears throat> ये कैमकॉर्डर कह दो, कैमकॉर्डर एक हाइब्रिड कैमरे में ही है, छोटी सी स्क्रीन वगैरह लगी होती है ना साथ में, ठीक है। और बताइएगा कोई आपके दिमाग में आ सकता है तो। नेटवर्क कार्ड तो मैंने लिख दिया, ये रहा। और आपके दिमाग में कोई आ सकता है जो दोनों में ही हो, और आपके दिमाग में लग रहा है कि मुझे वो डाउट है तो आप मुझसे पूछ भी सकते हो, अदरवाइज मैं उसका एक्सप्लेनेशन भी दे सकता हूँ। ब्लॉगर यूजेस कैमकॉर्डर, आपके सुनील सर भी कैमकॉर्डर ही यूज़ कर रहे हैं, मेरे आगे फ़िलहाल भी कैमकॉर्डर ही है पड़ा, इससे फ़िलहाल मैं जिसकी आंखों में देख रहा हूँ वो कैमकॉर्डर ही है। फोर के वीडियो रिकॉर्ड कर रहा है, पैनासोनिक का है, एक कैमकॉर्डर है। सोनी का और पैनासोनिक का मैं दो कैमकॉर्डर यूज़ करता हूँ। जनरली पैनासोनिक मुझे इस क्वालिटी वाइज ठीक लगता है, सोनी तो अभी स्पेयर में पड़ा है, कुछ समय तक यूज़ किया था, लेकिन जितनी क्वालिटी जितने फंक्शंस पैनासोनिक में मुझे लगे तो मुझे उसमें नहीं दिखाई दिए, तो मैंने पैनासोनिक को प्रेफर किया, मेड इन जापान। <clears throat> इस टॉपिक से रिलेटेड कोई और डाउट नहीं बचाना अभी आपका? ठीक है सर, आगे जाएं, आगे चलते हैं हम लोग। ये तो चीज़ हमें समझ में आ गई, इनपुट भी समझ में आ गया, आउटपुट भी समझ में आ गया, इनपुट आउटपुट दोनों भी समझ में आ गया। मेरा तुमसे चलो सवाल है, रिलेट करता हूँ, तुम में से कोई कर सके तो, यूपीएस कैसा डिवाइस होता है? यूपीएस, मेरा ये क्वेश्चन है आपसे, मेरा आपसे सवाल है कि यूपीएस कैसा डिवाइस है, और यूपीएस का फुल फॉर्म भी बताना। पता ही हार्डवेयर डिवाइस है पांडे जी, कमाल करते हो, ये भोली हो, ये भोली बच्चा। अनइंटरप्टेड पावर सप्लाई, मैं ये पूछ रहा हूँ एक्चुअली इनपुट डिवाइस है कि आउटपुट डिवाइस है? यूपीएस में इनपुट होता है कि आउटपुट होता है? Input as well as output दोनों का काम करता है क्या यूपीएस?
तो यूपीएस एक्चुअली यूपीएस के अंदर इनपुट लाइट के रूप में लेता है, आउटपुट देता भी है, ये दोनों की तरह काम कर रहा होता है। बैटरी को चार्ज करता है और फिर उसके बाद में चार्ज करके दे भी रहा होता है। पेपर में नहीं पूछा जाता क्योंकि पेपर में कंप्यूटर से रिलेटेड नहीं है ये। वैसे मन में सवाल आया तो बता दिया मैंने आप लोगों को, ऐसे आप रिलेट कर सकते हो और बहुत सारे डिवाइसेस से भी। ये हाइब्रिड डिवाइसेस होते हैं एक्चुअली, तो दोनों तरीके से काम करते हैं वो, ठीक है। चलिए गुरुजी, ये बात तो तुम्हें सब समझ में आई। अब पहला ये क्वेश्चन है, इसका ठीक आंसर अगर दे सकते हो आप लोग तो दीजिएगा। Identify the true and false from the following statement. इस स्टेटमेंट को पढ़िएगा और इस स्टेटमेंट में से सही और गलत स्टेटमेंट है ना, उनकी पहचान करनी है तुम लोगों को, ठीक है। क्या स्टेटमेंट है? ऑप्टिकल माउस है, it sense light to detect motion. Track ball है, this is a text scanning device. EPROM है, its content can be erased only once, इसका कंटेंट केवल एक ही बार इरेज किया जा सकता है। ये तीन स्टेटमेंट आपके पास में है, इन तीनों का हिंदी मैंने बता दिया। ऑप्टिकल माउस, ये हिंदी इंग्लिश में ऑप्टिकल माउस ही रहेगा। यह है कि it sense light to detect motion, optical mouse light को सेंस करता है, लाइट को सेंस करता है और मोशन, लाइट से मतलब मोशन जो है ना डिटेक्ट करता है ये। ट्रैक बॉल की बात पूछिए, it is a text scanning device. Track ball क्या एक टेक्स्ट को स्कैन करने वाला डिवाइस है। Its content can be erased only once, इसका कंटेंट जो है ना एक बार इरेज किया जा सकता है। तो देखते हैं बुद्धिजीवियों के ऑप्शन क्या आए हैं यहाँ पे। कुछ लोगों ने ऑप्शन दिया है फोर्थ नंबर, कुछ ऑप्शन दिया है फर्स्ट एंड थर्ड, फिर ऑप्शन दिया है डी सी ये वो, ठीक है ना। चलिए सेकंड तो डेफिनेटली रॉन्ग है, नॉट श्योर अबाउट थ्री। अच्छा, जो गलत है उसके बाद मैं क्यों बता रहा हूँ, मुझे जो सही है वो बताओ आप, ठीक है ना जी। इस क्वेश्चन का जो पार्टिकुलर ठीक आंसर है ना वो फर्स्ट ऑप्शन अगर दिया है किसी ने तो, पार्टिकुलर फर्स्ट ऑप्शन किसी ने दिया है तो इसका ठीक जो आंसर है ना वो फर्स्ट ऑप्शन ही है। ऑप्टिकल माउस तो पक्की बात यह है कि लाइट सेंस करके ही चलता है, ट्रू तो होना ही था। ट्रैक बॉल कब से भैया स्कैन करने लग गई है टेक्स्ट? ट्रैक बॉल का मतलब एक माउस की तरह है जो ट्रैक करती है, कर्सर को चलाती है, टेक्स्ट का कोई वास्ता ही नहीं है। ये तो वैसे ही कट गया आपका। EPROM its content can be erased only once, ऐसा कुछ नहीं है, वो पी रोम मतलब एक बार नहीं है, यूपी यूवी रेज से आपका जितना दिल चाहे आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, डिपेंड करता है आप पे। तो ये दोनों स्टेटमेंट गलत है, यही स्टेटमेंट है केवल आपकी जो बिल्कुल ठीक है यहाँ पे, ठीक है। चलिए तो समझ में आ गया आपको ये। It's a computer mouse that uses light source, typically a light emitting diode, LED and light detector such as array and photodiode to detect the movement of relative to the surface. Actually क्या होता है, ये आपका एक फोटो डायोड की तरह काम करता है आपका ऑप्टिकल माउस। कभी तुम किसी सिनेमा हॉल में या किसी बड़े मॉल में गए हो, गए ही होंगे पक्की बात है। अच्छा, अपना सत्यवान है भाभी जी को लेके गया ही था, थोड़े दिन पहले गया था। तो अच्छा जाते हो आप लोग, सही है बात। अच्छा तुम बड़े बड़े किसी मॉल में जाए गए, वहां पे तुम लोगों ने देखा होगा वॉशरूम में जाओ तो वॉशरूम में जाते ही आप लोग वहां पे देखा होगा कि पानी चलाने के लिए टूटी तो कहीं दिखती नहीं है, मतलब कहीं से टैप चलाएं नहीं दिखती सर जी, तो क्या करते हो, हाथ आगे करते ही पानी आ जाता है। हम्म, इंटरेस्टिंग, हाथ आगे किया पानी आ गया। गेट के पास में गए, गेट अपने आप ही ओपन हो गया। आओ इंटरेस्टिंग। अच्छा, वहां पे कुछ मुंह धोने के लिए शैम्पू फेस वॉश होता है, है ना, तो हमने क्या किया, ऐसे आगे हाथ किया, थोड़ा सा शैम्पू हाथ में आ गया। <laughs> वो बात अलग है कि हम ठहरे थोड़े से सिरे के हरामखोर इंसान, हमने क्या किया, एक बार हाथ आगे किया, थोड़ा सा शैम्पू आया, बार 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 बार, जब तक हाथ ऐसे पूरा भर नहीं जाता ना शैम्पू का, आनंद भी तो आ रहा है ना, हम चेक कर रहे हैं ना उसकी क्वालिटी पे, हमें भरोसा भी तो नहीं हो रहा ना, देखना चाह रहे हैं कि तू हमारे अकॉर्डिंग चलता है कि नहीं चलता। पूरा शैम्पू भर लिया, फिर लपेट के आराम से, मतलब मुंह धोने का तो मतलब ही नहीं है वहाँ पे। उस चक्कर में हम छः बार मुंह धो के आ चुके होते हैं वहाँ पे, एक बार मूवी देखने से पहले, एक बार मूवी देखने के बाद, एक बार बीच में इंटरवल में इधर उधर करके मुंह तो धो ही आते हैं। आनंद जो आ रहा है ना इधर ऐसे ऐसे, पूरा शैम्पू भी फ्री, फेस वॉश फ्री का ही है, मतलब यूं समझो एक बार का पैकेट जो फेस वॉश का डिब्बा आता है वो हम एक दिन में लगा के आ जाते हैं, बाहर आके पैसा वसूल, भाड़ में जाए दुनिया, इसने मूवी के कितने पैसे लिए हो कोई फर्क नहीं पड़ता, मुंह धोके जो आनंद आया वो बात अलग ही थी। ये सब ड्रामा जो किस वजह से होता है पता है, ये फोटो डायोड के थ्रू ही होता है, लाइट सेंसिटिविटी के थ्रू ही होता है सारे ड्रामे, ठीक है। तो ये सारा इलेक्ट्रॉनिक्स का कमाल है भैया, ठीक है ना, ऐसा ही तो करते हो आप लोग। <clears throat> पूरा पैसा हो सकता पता है मुझे। हम्म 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 चलो, तो ये सारे फोटो डायोड्स होते हैं। ट्रैक बॉल आपको पता है, it is a input device, you अभी बताया था ना, इनपुट डिवाइस है, enter motion data in computer और other electronic device. It is not a text scanning device, text scanning नहीं है। It is a design with a movable ball on top which can be rolled in any direction. इसके ऊपर वाले हिस्से में मूवेबल बॉल हुआ करती थी, माउस कैसे ऊपर होती थी ऐसे उसको घुमाते थे आप लोग, तो उस बॉल को जिस जिस तरह घुमाओगे वैसे वैसे कर्सर जो है ना आपका घूमता रहेगा, तो कुछ इस तरीके की आपकी ये बॉल हुआ करती थी। चलो अच्छा, इसके बाद में हमारे पास में कहाँ था भाई, EP, double EP ROM, erase a limited number of times, ठीक है ना। मतलब ऐसा तो नहीं कह सकते हैं कि एक ही बार है, पर ऐसा भी नहीं कह सकते कि अनलिमिटेड टाइम, क्योंकि यूवी रेज से डिलीट करने में कहीं ना कहीं हेल्थ प्रिकॉशंस जो है ना वो जरूर देखना पड़ता है हमें यहाँ पे, ठीक है। Laser printer can be described as, एक लेजर प्रिंटर को कैसे डिस्क्राइब कर सकते हो आप लोग, बताइएगा डियर, बताइएगा। Line printer, character printer, page printer, both character and line printer.
दो तीन टाइप के प्रिंटर होते हैं एक्चुअली, ठीक है ना। आपको पता होना चाहिए कौन कौन से टाइप के प्रिंटर होते हैं आपके। एक तो आपका प्रिंटर होता है जिसको आप लोग कहा करते हो इम्पैक्ट प्रिंटर, एक आपका प्रिंटर होता है जिसको आप लोग कहा करते हो नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर। जो इम्पैक्ट प्रिंटर होता है उसका मतलब होता है कि वो वाया काम करता है हैमर प्रिंटिंग के। उसके अंदर तो कोर्ट वाली टाइपराइटर वाली मशीन देखी है ना तुमने, जैसे आपने ए दबाया तो इस तरीके से हैमर लगा है, हैमर की तरह जाके पंच लगा है, इस तरीके से काम होता है, वो तो हैमर प्रिंटर का काम हो गया आपका, ठीक है। अच्छा, लेकिन अगर मैं बात करूं कि आपका ये जो नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर है उसमें ये हैमर टेक्नोलॉजी नहीं यूज़ होती है, ठीक है ना। अच्छा, तो इसके अंदर होता क्या है आपका, दो टाइप के प्रिंटर होते हैं। एक ऐसा होता है जो लाइन प्रिंटर है, लाइन प्रिंटर का स्पीड होता है एलपीएम में। एलपीएम का मतलब होता है लाइन पर मिनट, ठीक है ना, लाइन पर मिनट, एक मिनट में कितनी लाइन लिखा करते हो उस पर बेस्ड है। इसके एग्जाम्पल होते हैं आपके क्या, इसके एग्जाम्पल होते हैं लाइन प्रिंटर के। एक तो आपका होता है ड्रम प्रिंटर जिसपे लेजर प्रिंटर बेस्ड है, लेजर प्रिंसिपल है लेजर का, ठीक है ना, लेजर का प्रिंसिपल है ये ड्रम, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा इसका एक एग्जाम्पल है चेन प्रिंटर, जो आपका यहाँ पे क्या कहते हैं रेलवे स्टेशन के अंदर देखने को मिलता है आप लोगों को। ऐसे कागज होता है और दोनों तरफ ऐसे गड्ढे से गड्ढे, गड्ढे से गड्ढे होते हैं ना, ये आपका लाइन प्रिंटर के अंदर आता है। अच्छा सर, जो कैरेक्टर प्रिंटर है, कैरेक्टर प्रिंटर एक बार में एक कैरेक्टर ही लिखेगा, सीपीएम इसका स्पीड होता है आपका, कैरेक्टर पर मिनट। और यहाँ एग्जाम्पल जो आते हैं ना आपके, वो आता है एक तो डेजी व्हील आता है, एक तो आता है डेजी व्हील प्रिंटर, और एक डेजी व्हील प्रिंटर के अलावा आपके पास में और कौन सा आता है सर, <clears throat> डेजी व्हील प्रिंटर आ गया, और एक आता है सर जी यहाँ पे हमारे पास में डॉट मैट्रिक्स, ठीक है। चलो सर, पेज प्रिंटर एक बार में पूरा पेज ही प्रिंट कर डाले, आपका ही खत्म। पेज प्रिंटर, इसमें आपका पीपीएम यूनिट होता है, पेज पर मिनट। और बेहतरीन एग्जाम्पल जो है ना वो है इसका लेजर। लेजर का डीपीआई कितना होता है पता तुम्हें? डीपीआई, लेजर का डीपीआई होता है 600 से लेके 1200 डीपीआई, डॉट पर इंच होता है इतना, ठीक है ना। लेजर के अंदर आप कार्बन का इंक यूज करते हो, कार्बन का इंक यूज करते हो आप लोग, ठीक है। ये लेजर है आपका। <clears throat> चलिए, तो पेज प्रिंटर होता है आपका, पेज प्रिंटर है, और पेज प्रिंटर में इंक जेट भी आता है, हालांकि स्पीड स्लो है। लेजर तकरीबन तकरीबन 24 से तेईस, तीस पेज जो है ना वो प्रिंट कर देता है, और लेजर इंक जेट जो है ना वो लगभग 12 से 15 या मतलब 10 से 15 के बीच में ही पर मिनट प्रिंट कर पाता है तकरीबन। लाइन प्रिंटर क्या होता है बता दिया है, इसके एग्जाम्पल में आपके लाइन में ड्रम प्रिंटर आता है और चेन प्रिंटर आता है, ठीक है ना। कैरेक्टर प्रिंटर वो होता है जो आपके एक बार में कैरेक्टर, एक ही कैरेक्टर प्रिंट करता है, डॉट मैट्रिक्स, डेजी व्हील सारा इसमें आता है। Which of the following is an example of input device? अब आप बता सकते हो, कोई दिक्कत ही नहीं आएगा आप लोगों को, आसानी से छाप दोगे इसका आंसर, बोलिएगा।
छम छम आंसर कर दोगे आप। ठीक है, इसका ठीक जो आंसर है ना आपका वो क्या रहेगा, बार कोड रीडर रहेगा। अभी मैंने बताया था ना बीसीआर रीडर, जिस this is example of input device and read information contained in bar code. जो बार कोड के अंदर इंफॉर्मेशन पड़ी होती है, इस तरीके की लाइनें जो है बार कोड वाली, इनके अंदर जो भी आपकी इंफॉर्मेशन पड़ी है उनको रीड करने के लिए आप लोग बार कोड रीडर की जरूरत पड़ती है। स्पीकर की बात की जाए तो स्पीकर एक आउटपुट डिवाइस है आपका, ठीक है ना। डीएलपी प्रोजेक्टर का मतलब क्या होता है, डिजिटल लाइट प्रोसेसिंग के नाम से जाना करते हैं, ये एक आउटपुट डिवाइस के नाम से है। प्रोजेक्टर को ही डीएलपी कह देते हो एक्चुअली शॉर्ट नाम से, क्योंकि डिजिटल डिजिटली जो है ना लाइट और लाइट से ही आप इमेज जो है ना वो पूरी पूरी परफॉर्म कर देते हो। अच्छा, इसके अलावा बबल जेट प्रिंटर होता है, ये भी एक टाइप का आउटपुट डिवाइस ही है, प्रिंटर है, एग्जाम्पल होता है आउटपुट डिवाइस का, यूज किया जाता है प्रिंट इंफॉर्मेशन ऑन पेपर, कागज पे ही छापने के लिए बबल जेट प्रिंटर का इस्तेमाल किया जाता है। लेजर जेट प्रिंटर होता है, बबल जेट प्रिंटर होता है, ये दोनों अलग अलग प्रिंटर है। क्वालिटी वाइज अगर लेजर जेट प्रिंटर है वो थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा होता है आपका, ठीक है सर। अगला है कि in the context of a computer mouse the left button help to the item while the right button help to blanks the menu. बताइएगा इसका ठीक आंसर क्या है, बताइए इसका ठीक आंसर क्या रहेगा। ए बी सी डी में से कौन सा राइट आंसर है? ठीक है सर जी, इसका जो राइट आंसर हमारे पास में आ रहा है डियर वो है क्या, सिलेक्ट डिस्प्ले, ठीक है ना, सिलेक्ट डिस्प्ले इसका ठीक आंसर रहेगा। देखो क्या है कि लेफ्ट बटन जो है ना वो किसके लिए यूज करना है, लेफ्ट बटन हमें यूज करना होता है किसके लिए, सिलेक्ट करने के लिए। और इसके अलावा हमारा राइट बटन जो होता है, राइट बटन हेल्प किसमें करता है, आ, क्या करने में, डिस्प्ले मेन्यू के अंदर, ठीक है ना, डिस्प्ले मेन्यू में। अब सिंपल सी बात है, राइट बटन जो आप लोग इस्तेमाल किया करते हो, ठीक है ना, राइट बटन आएगा क्या, यहाँ आ जाता है, चाहिए ना तब नहीं टच स्क्रीन में ऐसे नहीं आएगा, ऐसे आएगा, आ गया ना, हाँ ठीक है, ये रहा है ना, ये राइट बटन है आपका माउस का, ठीक है ना, इसे आ जाएगा। वैसे टच से आ तो जाता है जनरली, तो छोड़ो नाराज हो रहा हो, अरे आ गया, क्या बात, ये रहा ऐसे ही ये वाला। चलिए सर अगली बात करते हैं, और कौन सा लेफ्ट बटन माउस ये वगैरह वगैरह सब कुछ पता है, ये माउस बाबा आपका, ठीक है ना। अच्छा माउस में एक चीज़ और भी होते हैं, मैं बताता हूँ आपको। ये तो देखो तुम्हें पता है लेफ्ट बटन के लिए, ये तुम्हें पता है राइट बटन के लिए हो गया, ये बीच वाला क्या होता है स्क्रॉल होता है। एक इसमें साइड बटन भी होता है, कुछ ही की अलग माउस आते हैं, सब में नहीं होता है, कुछ ही के में होता है आपका ये। और ये साइड बटन जो होता है ना, ये प्रोग्राम्ड होता है किसके लिए, to perform action such as moving backward forward through web pages in web browser. Web browser में आगे पीछे जाने के लिए, तुम्हें याद है वो कंट्रोल टैब वाला फंक्शन, हम्म? याद है कि नहीं है तुम्हें बताना? अगर प्रीवियस लेक्चर तुमने मेरे ढंग से लगाए हैं तो कंट्रोल टैब याद होगा। तो जो काम आप यहाँ से कर रहे हो ना, वो काम आप माउस से भी कर सकते हो, शॉर्टकट कर सकते हो। तो ये एक स्पेशली प्रोग्राम्ड होता है जो कि मूव करने के लिए, बैकवर्ड फॉरवर्ड जाने के लिए वेब पेजेस के अंदर, बहुत ही खास है, याद रखना, ये अलग ही माउस है आपका। So sir normally in how many mouse in button, normally तीन ही बटन है ना नॉर्मल माउस के अंदर, तो आपका एक बटन, दो बटन और बीच का स्क्रॉल बटन। आप मतलब बटन देखते हो तो बटन तो दो ही है, तीसरा स्क्रॉल व्हील होता है एक्चुअली आपका। नॉर्मली बटन दो ही है, लेफ्ट और राइट। लेकिन आजकल मल्टी फंक्शन है तो इसके अंदर ना स्क्रॉल व्हील की जगह क्या करते हैं, स्क्रॉल बटन भी डालते हैं, जिसका काम होता है स्क्रॉल को लॉक करवाते हैं, डबल उसको ऐसे प्रेस करवाते हैं तो सीधा चल तो रहा है तो ठीक ही है। खाली पहले मतलब नॉर्मल माउस में तो दो ही बटन है, बीच में केवल रोलर है बेचारा, वो पेज ऊपर नीचे करवा रहा है। लेकिन स्क्रॉल लॉकिंग फंक्शन आने लग गए हैं आपके। और कुछ ऐसे देखिएगा आजकल स्टार ये बटन भी, साइड माउस भी, साइड बटन आने लग गए। ये बहुत महंगे हैं, ठीक है ना। इनसे बस क्या करते हैं, इनको बटन दबा दबा के आप लोग जैसे क्या करते हो कि बटन दबा के आप आगे वाले पे, मतलब इस तरीके से ये चलाते चलाते का ऐसे है, तकरीबन इससे इस उंगली से यूज़ किया हुआ है मेरा, ठीक है ना, इस तरीके से आगे पेज फॉरवर्ड बैकवर्ड होते रहते हैं इससे, ठीक है। हम्म, हम्म, हम्म। कंट्रोल प्लस टैब से क्या होता है sir, please repeat. Control plus में टैब से क्या होता है? कंट्रोल प्लस में टैब से ये होता है कि आपका ये ये आपका ब्राउज़र खुला हुआ है, इसके अंदर आपका यहाँ पे यूट्यूब खोल रखा है आपने, ठीक है ना, यूट्यूब है, यहाँ पे आप लोगों ने खोला हुआ है टेक्स्ट बुक खोला हुआ है, ठीक है ना, यहाँ पे आपने सुनील सर की फ़ोटो खोल रखी है। अरे सर बात कर, बस खोल ली, मजाक कर रहा हूँ, जो भी खोल रखा है यार आपने, दो तीन टैब खोल रखी है आपने, ठीक है ना। अब आप इधर से इधर, इधर से इधर, माउस से तो जा ही सकते हो, हमारे पास माउस में तो और भी ऑप्शन है, यहाँ से भी जा ही सकते हो। इसके अलावा आपके पास में एक ऑप्शन और भी है, वो ये है कि आप कंट्रोल प्लस में टैब दबाइएगा तो इससे आप फॉरवर्ड मूव हो जाओगे, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, ऐसे आ जाओगे, ठीक है। तो इस बात को भी आप लोगों को यहाँ से याद कर लेना है डियर, ठीक है।
चलिए सर ये बात हमने पढ़ ली। Print screen key on keyboard, keyboard belong to which of the following categories? Typing की, फंक्शन की, कंट्रोल की और स्पेशल पर्पस की। प्रिंट स्क्रीन की जो होती है ना कीबोर्ड के ऊपर P R T S C R होती है, कौन सी कैटेगरी के अंदर आता है ये बताइएगा। स्पेस की, स्पेशल की, ठीक है। डी ऑप्शन ज़्यादातर दे रहे हैं, कुछ दे रहे हैं सी ऑप्शन भी दे रहे हैं, ठीक है। खैर जिनका सही आंसर है वो डी ऑप्शन ही है। स्पेशल पर्पस की जो है ना ये होती है आपकी P R T S C R. आपके कंप्यूटर के अंदर है P R T S C R है, ठीक है ना। आपके कंप्यूटर के अंदर जो है ना स्क्रॉल लॉक की की है, ठीक है ना, स्क्रॉल लॉक है। आपके कंप्यूटर के अंदर वॉल्यूम की बटन्स है आपके, ठीक है ना, वॉल्यूम है, अप है, डाउन है आपका। आपके कंप्यूटर के अंदर कीबोर्ड के अंदर जो ना स्लिप का बटन है, ठीक है ना, एक चांद सा बना हुआ। मेरे पास एक कीबोर्ड हुआ करता था, अभी भी पड़ा है, पर उसमें वो पी एस टू पोर्ट है। पता है आप लोगों को पी एस टू वाले पोर्ट वाले, पी एस टू पोर्ट, ठीक है ना। एक होता था आपका इसमें ग्रीन कलर का होता था माउस के लिए, और एक होता था पर्पल कलर का, वो होता था कीबोर्ड के लिए। ये वैसे तुम्हारे पेपर के लिए क्वेश्चन याद करने लायक है, यूज़ तो तुमने शायद ही किया हो, किया है नहीं किया आई डोंट नो। आजकल तो यूएसबी आने लग गए, ठीक है ना, यूएसबी में भी आजकल भैया वायरलेस आने लग गए, जमाना वायरलेस का ठहरा। वायरलेस ले तो आओ, लेकिन दुख उस चीज़ का है कि यार बार बार सेल बदलने का दुख है, इसलिए मैंने तो वायरलेस हटा के, मैंने मतलब बहुत यूज़ किए, कोविड में तो बड़ा यूज़ किए थे मैंने वायरलेस, तो उन दिनों में बस खाली बैठे और क्या एक्सपेरिमेंट कर रहे थे, कभी वायरलेस कीबोर्ड था कभी वायरलेस माउस था, ठीक है ना। उन्हीं के हम हम दूर से देखते थे तुम कितनी दूर की रेंज पकड़ते हो, हम वो भी आनंद लेते थे। यार वो तो कोविड का ज़माना ठहरा। पर मैं वैसे बता रहा हूँ कि दुख मेरे को पर्सनली बता रहा हूँ, मेरा एक्सपीरियंस कि सेल बदलने का बड़ा ही लोचा है, इसलिए तार वाले अपने बेस्ट है। और ऐसा भी नहीं है कि वायरलेस में मतलब यार उतनी दूर कंप्यूटर पड़ा यहाँ बैठे बैठे चलाएंगे, बहुत रेयर जगह यूज़ होता है, डेली यूज़ में तो मुझे नहीं लगता कि काम का हो। खैर तो करता कोई तुम में से यूज़ वायरलेस माउस या वायरलेस कीबोर्ड वगैरह? ये केबल आती थी पहले पी एस टू और पी एस टू में ग्रीन और पर्पल दो कलर फिक्स होते थे। ग्रीन कलर की जो केबल थी ना वो मतलब एक्चुअली पोर्ट था, वो होता था माउस के लिए, और पर्पल कलर का होता था वो कीबोर्ड के लिए होता था, फिक्स था ये वाली बात भी आपकी। वायरलेस यूज़ कर प्लीज़ एम पी पटवारी के लिए M S Word and PowerPoint and Excel की मैराथन क्लास ले लो 500 प्लस क्वेश्चन की। ठीक है माय डियर, इस वीकेंड पे लेने की कोशिश करता हूँ ज़रूर। आपकी बात को मैंने ऊपर पे रखा है, टॉप पे रखा है, इस वीकेंड पे सैटरडे या संडे में। कब है एग्ज़ाम आपका?
चलिए अच्छी बात है, ये समझ गए आप लोग। अच्छा एक बात बताओ मुझे, अगर मैं एक काम करूं कंप्यूटर के अंदर विंडो प्लस में P R T S C R button दबाऊं, ठीक है ना, तो क्या हो जाएगा? विंडो प्लस में P R T S C R दबाऊं तो क्या हो जाएगा? 26 अप्रैल तो दूर है बेटा, इस सैटरडे संडे को ही कहा है ना मैंने बच्चा। छब्बीस अप्रैल को आपका पेपर है तो कोई बात नहीं, इस सैटरडे संडे को जो मेरी मैराथन क्लास दो घंटे वाली होएगी उसमें मैं पावर पॉइंट और वर्ड के क्वेश्चन करवा दूंगा, पक्की बात है, करवा दूंगा, है ना, वादा रहा, जबान दी आपको, फिर भी मुझे याद दिला देना एक बार, ठीक है? अपने Telegram handle Sunil sir test book है, इस क्लास का पीडीएफ भी वहाँ मिलेगा, करवा दूँगा, चिंता ना करना। मिलने की तुम कोशिश करना, वादा कभी ना करना, वादा तो टूटते। चलिए सर ये तो समझ में आ गया। विंडो प्लस में P R T S C R क्या करता है सर? विंडो प्लस पे P R T S C R जो है ना ये करता है स्क्रीन शॉट, स्क्रीनशॉट, ठीक है, स्क्रीनशॉट करता है ये काम। चलिए सर अगला सवाल, फंक्शन की पता लग गया, कंट्रोल की है। कंट्रोल की कौन कौन सी है? Control keys are special are use for control the systems में, जैसे वेरियस कंट्रोल की है, कौन कौन सी है? टैब की है, ये कंट्रोल में ही आती है। अच्छा कंट्रोल की अकेली कंट्रोल में मत बोलना, वो एक कंट्रोल की सी टी आर एल वाली है, ठीक है ना, ये कंट्रोल अलग है आपका, ये याद रखना डियर, ठीक है ना। सर वो सैटरडे को आएगा और बोलेगा क्या हुआ तेरा वादा, पटवारी में तो तीस तक। चलो खैर, शिफ्ट की है आपका, कैप्स लॉक की है, अच्छा बैक स्पेस है, स्पेस है, एंटर है, कंट्रोल है, ये सारी की सारी की कहलाती है ना आपकी, ये सारी की सारी कंट्रोल की कहलाती है आपकी, ठीक है ना। इनको कंट्रोल कहते हो आप लोग। एरो की किसी बच्चे ने लिखा, उनको नेविगेशन कहते हैं, उनको डायरेक्शन कहते हैं, कंट्रोल नहीं करती, वो डायरेक्शन वगैरह दिखाया करती है हमें, दिशा दिखाने का काम करती है बच्चा, ठीक है। चलिए सर अगली बात करिएगा, system software act as a bridge between the hardware and software. मेरे हिसाब से इस क्लास का कोई ऐसा बच्चा नहीं है जो ना बता पाए। बहुत ही इजी सवाल है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है।
जी, इसका ठीक आंसर जो रहेगा ना वो क्या रहेगा, एप्लीकेशन रहेगा, है ना, यानी कि ऑप्शन नंबर डी जो है इस सवाल का ठीक है। आपने अच्छे से पढ़ भी रखा है इसको, ठीक है ना। यहाँ पे क्या होता है आपका, यहाँ पे आपके पास में होता है हार्डवेयर। अच्छा, इस हार्डवेयर को चलाने के लिए मुझे, मुझे क्या चाहिए होता है, हार्डवेयर को चलाने के लिए मुझे चाहिए होता है सॉफ्टवेयर, ठीक है ना। सॉफ्टवेयर में भी कौन सा सॉफ्टवेयर चाहिए होता है, ऑपरेटिंग सिस्टम चाहिए होता है। इसके ऊपर मेरे पास में क्या आता है, इसके ऊपर मेरे पास में आता है एप्लीकेशन आता है। तो एक्चुअली एप्लीकेशन और हार्डवेयर के बीच में सॉफ्टवेयर क्या है, एक ब्रिज की तरह तो काम कर रहा है आपका। या मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर की बात करते हो आप लोग तो होता है ऑपरेटिंग सिस्टम ही होता है। यूटिलिटी की बात करते हो तो टास्क बार आता है इसके अंदर, ठीक है ना, टास्क बार आता है या एंटीवायरस वगैरह इसके अंदर आता है, ठीक है। अच्छा, एक बात बताना तुम लोग कि ये मेरे पास में पेन ड्राइव है, क्या इस पेन ड्राइव को मैं रैम बना सकता हूँ? क्या इस पेन ड्राइव को मैं रैम बना सकता हूँ क्या? जवाब देना। और बना सकता हूँ तो कैसे, आओ प्रोसीजर क्या होगा, तरीका क्या होगा? सर थोड़ी वॉइस बढ़ा दो। <clears throat> लो भैया वॉइस बढ़ा दी, माइक दूर हो गया था। क्या इस पेन ड्राइव को मैं बना सकता हूँ रैम, और रैम बनाऊं तो कैसे बनाऊंगा, क्या तरीका है? सर आइडिया नहीं है। हाँ बना सकते हैं, नो आइडिया सर। सॉफ्टवेयर डाल के नहीं। मैं यहाँ पे एक बात ये बताना चाह रहा हूँ कि आपके पास में जो पेन ड्राइव है इसको आप लोग रैम बना सकते हो, पर कैसे बना सकते हो ये याद रखिएगा, क्योंकि आपकी ये पेन ड्राइव जो है ना ये है सेकेंडरी मेमोरी, इसको आप as a virtual memory use करके इसको रैम की तरह यूज कर सकते हो, ठीक है ना, वर्चुअल मेमोरी की तरह, ठीक है, वर्चुअल मेमोरी की तरह इसको आप वर्चुअल मेमोरी की तरह, वर्चुअल मेमोरी क्या होती है, आभासी मेमोरी होती है। सेकेंडरी मेमोरी को as a primary memory use कर लेना, क्या ये वाकई काम करेगी? ना, ऐसा करती तो हर कोई कर लेता, ठीक है ना। ये तो केवल और केवल आभासी होता है। जैसे तुम खाली बैठे बैठे सपनों में ख्याल ले सकते हो कि मैं यहाँ बैठा हूँ और मैं अमेरिका में बैठा पढ़ाई कर रहा हूँ। कौन सोच, कौन रोकता है तुम्हें सोचने पे? सोच लीजिएगा। खाली बैठे बैठे कई ऐसे सोचते रहते। मुझे एक स्टूडेंट बोला, सर मैं ना पता क्या, मैं खुश, मैंने मतलब एक दिन ऐसे बात बात चल पड़ी कि बताओ तुम हैप्पी रहने के लिए क्या करते हो। लेकिन ने कहा सर मैं पता क्या करता हूँ, खाली बैठता हूँ और फिर एक अपनी वर्चुअल दुनिया बनाता हूँ। मैं सोचता हूँ मेरे को अब एकदम से पाँच करोड़ का भरा हुआ बैग मिल गया, उससे मैं कार लेके आया, मैं वहाँ गया, मैंने ये खरीदा, मैंने वो खरीदा, मैंने ये किया। मैं कहा वाह बेटा, मेरी ज़िंदगी में पहली बार ऐसी खुशी का अनुभव मैंने अभी भी किया है। तो कुछ होते ही हैं, ठीक है ना, तो वो आभासी दुनिया है, ठीक है ना। फिर जाग जाते हैं, कहते हैं सर काम लग जाते हैं, ठीक है। <clears throat> खैर मैंने कहा बेटा मेरे को ऐसा लग रहा है कि जीवन में धरती पे जी तो आप ही रहे हो, हम तो लगता है सिर्फ सांस लेने के लिए आए हैं, क्योंकि ऐसी सोच आपकी, धन्य हो आप, ठीक है। तो ये तो बात होगी। अगली बात है कि M S Office, Photoshop and इसके अलावा जो है ना आपका वो अमेजिंग आर एग्जाम्पल ऑफ, ये किसके एग्जाम्पल है आपकी, एनिमेजिक एग्जाम्पल किसके हैं आपका?
शुक्रिया डियर जी। ये सारे के सारे आपके मैजिक वगैरह सॉफ्टवेयर सारे एप्लीकेशन के ही सॉफ्टवेयर हैं, ठीक है ना। कोई भी आप मैजिक वगैरह करते हो, सारे के सारे एग्जांपल एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के ही हैं। और M S Office is a software bundle. Software bundle क्यों कहते हैं? क्योंकि मैंने कई बार बताया है 1988 में जो है ना इसको माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने लॉन्च किया था, ठीक है ना। माइक्रोसॉफ्ट कंपनी ने लॉन्च किया था एज ए ऑफिस सुइट के रूप में लॉन्च किया था इसको, ठीक है ना। किसके रूप में लॉन्च किया था? ऑफिस सुइट के रूप में। ऑफिस सुइट क्या होता है सर जी? ऑफिस सुइट का मतलब होता है बच्चा ग्रुप ऑफ एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, ठीक है ना। क्या होता है? ग्रुप ऑफ एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, ठीक है ना। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का ग्रुप जो है ना उसको आप लोग कहते हो ऑफिस सुइट कहते हो, जिसके अंदर आप लोगों का आता है क्या क्या, जिसके अंदर आता है आपका एम एस वर्ड आता है सरकार, ठीक है ना। जिसके अंदर आपके पास में आता है एम एस वर्ड के अलावा पावर पॉइंट आता है आपका, ठीक है ना। एम एस वर्ड है, एम एस पावर पॉइंट है। इसके अलावा आपके पास में आता है एम एस एक्सेल आता है आपका, ठीक है ना, एम एस एक्सेल आता है। इसके अलावा आपके पास में जो है ना वो कौन सा आता है, एम एस पावर पॉइंट आ सकता है, एक्सेल हो गया, एक्सेस आता है, ठीक है ना। इसके अलावा आपके पास में एम एस आउटलुक आता है, ठीक है ना, आउटलुक आता है। ये सारे के सारे क्या है, ये सारे के सारे बंडल ऑफ सॉफ्टवेयर हैं, या इनको आप लोग जो है ना बंडल ऑफ सॉफ्टवेयर के अलावा माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस सुइट के नाम से भी जाना करते हो, ठीक बात है। चलिए सर, और फोटोशॉप क्या है? फोटोशॉप एक फोटो एडिटिंग टूल है जो अडोब कंपनी का, एक पेपर में पूछा गया था कौन सी कंपनी से रिलेटेड है, ये अडोब कंपनी से रिलेटेड है। ऑपरेटिंग सिस्टम तो इंटरफेस होता है कंप्यूटर और Computer Hardware के बीच में। अभी मैंने बताया था ना, कंप्यूटर मतलब एप्लीकेशन और के साथ में हार्डवेयर, इन दोनों के बीच में का जो इंटरफेयर है, दोनों को बीच में मिलाने का काम ऑपरेटिंग सिस्टम ही करता है आपका, ठीक है। The place where accessories are connected in computer, computer में जहां पे एसेसरीज जुड़ती है वो जगह क्या होती है, उस जगह को क्या कहते हैं? सर हम खुशी को ढूंढते हैं टेक्स्ट बुक पर, आ जाते हैं रोज छः बजे। अरे वाह, एक ही दिल है, कितनी बार लूटोगे? हम्म, गजब, मतलब क्या लाइन मारी है सीरियसली। मेरे को ऐसा लगता है सत्यवान तुम जन्मों के आशिक रहे होंगे, हर घड़ी महबूबा को इम्प्रेस किया होगा आपने, हर घड़ी हर पल। शायर बन जाओ यार सीरियसली, बातों में बहुत वजन है। ओ लेवल कोर्स किया है सर, कौन कौन से फील्ड में तैयारी कर सकता हूँ मैं? बहुत सारे फील्ड है, जैसे कि आप लोग जा, आप जा सकते हो उससे ओरेकल से रिलेटेड जा सकते हो, आप लोग मैनेजमेंट से रिलेटेड जा सकते हो।
बिल्कुल सही बात बोली है सर इसने। चलिए मैं तो वैसे आदर करता हूँ उनकी बात का, ठीक है। <clears throat> चलिए इस सवाल का जो ठीक आंसर आपका है, ठीक है ना, एक्चुअली थोड़ी मेरी वॉइस आज कम है, उसकी वजह ये है कि मुझ मेरा गला दर्द कर रहा है इसलिए, ठीक है ना। मैं ना बार बार बीच बीच में झुक झुक के देखो, ये ये रही, ये क्या नाम है इसका, कफ सिल है, ये टॉफ़ी सी है जिससे गला थोड़ा खराश कम होती है, वो बार बार ले जा रहा हूँ, तो इस करके थोड़ा सा वॉल्यूम कम हो सकता है, बाकी तो ठीक है। खैर पोर्ट की बात करते हो तो आप जितने भी एसेसरीज है ना वो कनेक्ट किससे करते हो, पोर्ट से। जैसे कि आपके पास में यूएसबी है, यूएसबी भी क्या होता है कोई तुमसे पूछे तो यूएसबी जो होता है ना, यूएसबी एक पोर्ट है, यूएसबी एक पोर्ट है, याद रखिएगा आप लोग, ठीक है ना। यूएसबी का फुल फॉर्म क्या होता है, यूएसबी का फुल फॉर्म होता है आपका यूनिवर्सल, ठीक है ना, यूनिवर्सल सीरियल बस होती है, ठीक है ना, यूनिवर्सल सीरियल बस इसका फुल फॉर्म है, ये बात याद रखिएगा आप लोग, ठीक है। तो इसको भी बात आप लोगों को याद रखना है डियर, ठीक है। चलिए सर, एक तो बात ये हो गया। अब अगली बात हमें समझने की ये है कि पोर्ट, पोर्ट तो पता लग गया कि जैसे मदरबोर्ड में मदरबोर्ड कंटेंट्स जो स्लॉट्स होते हैं उनको आप लोग पोर्ट कहते हो, इनके अंदर हम लोग केबल वगैरह लगाते हैं या हम लोग इनके अंदर कोई एक्सटर्नल डिवाइस लगाते हैं तो उनको ही पोर्ट कहते हो आप लोग। ये जो है ना, इनको आइडेंटिफाई किया जाता है पर्टिकुलर ट्रांसपोर्ट प्रोटोकॉल से या address done through a 16 bit unsigned number called port number. ध्यान रखना, पोर्ट नंबर होता है जो 16 बिट का होता है, जो टीसीपी ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल के तहत असाइन किया जाता है। कुछ इंपॉर्टेंट टाइप के पोर्ट हैं, जैसे कि सीरियल पोर्ट होता है जो सीरियल बिट ट्रांसफर करता है एक एक बिट। ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार आया है कि सीरियल पोर्ट एक बार में कितने बिट डेटा ट्रांसफर करता है, आंसर रहेगा ए, क्योंकि भाई सीरियल का मतलब तो एक ही होता है और तो क्या है। पैरेलल पोर्ट, इससे प्रिंटर जुड़ा हुआ होता है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। प्रिंटर किससे जुड़ा होता है, तो ये पैरेलल पोर्ट से है। P S two, P S two ये मैं अभी बता रहा था, याद करो तुम लोग, ठीक है ना, अभी बताया था मैंने पी एस बाई टू वाला पोर्ट, जिसमें मैंने दो नाम लिए थे। एक मैंने कहा था कि एक कलर इसका होता है ग्रीन कलर होता है, एक कलर इसका होता है कैसा, एक कलर इसका पर्पल सा कलर होता है। ग्रीन कलर होता है किसके लिए, माउस के लिए, ये कलर किसके लिए होता है, कीबोर्ड के लिए। स्टैंडर्ड है, मतलब कलर क्या, हाँ बिल्कुल, किसने मना किया। यूएसबी तो होता ही है आपका यूनिवर्सल सीरियल पोर्ट, ठीक है ना। वीजीए पोर्ट होता है, विजुअल ग्राफिक एरे जिसको बोला करते हो, जिससे आप लोग जो है ना ये मॉनिटर वगैरह या प्रोजेक्टर वगैरह पिन वाला जो अटैच करते थे। कोई बताएगा वीजीए में कितनी पिन होती है? अभी मैंने एक दिन पहले बताया भी था आपको, अगर याद है तो। वीजीए में कितनी पिन होती है बताना। मोडेम पोर्ट होता है, मोडेम को अटैच करने के लिए। पावर कनेक्टर होता है, अब पावर कनेक्टर पता है ना, वो तीन पिन वाला जो पॉजिटिव नेगेटिव और ग्राउंड पिन है, जो लगाते हैं हम लोग मॉनिटर के साथ में लगा लो या उसमें माउस में लगा दो। और फायर वायर पोर्ट होता है, ईथरनेट होता है आपका, गेम पोर्ट है जिससे जॉयस्टिक जुड़ता है आपका, डिजिटल वीडियो इंटरफेस होता है, डीवीआई पोर्ट होता है आपका, ठीक है ना। डीवीआई पोर्ट्स होते हैं जनरली आपके, वो लाल पीले हरे ऐसे लगाते हैं ना, जिससे आप लोग अपने जो डिश टीवी वाला वो क्या होता है उसका रिसीवर होता है, उसके थ्रू टीवी को कनेक्ट करते हो ना, लाल पीले हरे से जो गोल गोल से होते हैं, वो DVI port, digital video interface port होते हैं आपके ये, ठीक है। <clears throat> तो ये पोर्ट होते हैं। वीसीआर क्या होता है सर? वीसीआर का मतलब होता है वीडियो कैसेट रिकॉर्डर बेटा, ठीक है ना। वीडियो कैसेट रिकॉर्डर पहले आता था आपका ये डिवाइस, और जनरली ये क्या एक डिवाइस है जो वीसीआर कैसेट्स को प्ले करता है, जो मैग्नेटिक कार्टेज कैसेट को प्ले करने वाला है। प्रॉपर ये कहूँगा C A R T I D G E cartridge cassette. Cartridge cassette होती है सिक्वेंशियल मेमोरी का पार्ट, ठीक है ना। सिक्वेंशियल मेमोरी वो पुराने ज़माने की एक कैसेट हुआ करती थी ऐसी बड़ी सी, जिसमें चौड़ी सी पट्टी होती थी, ठीक है ना, और उनमें फिल्में होती थी आपकी, जो वो बहुत पुरानी फिल्म जो चुंदरी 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 करके गाने आते थे, जिसमें ढाई तीन मिनट तो हवा में चुंदरी उड़ती थी, ठीक है ना, फिर जाके गाना स्टार्ट होता था, या नागिन की पंद्रह बीस मिनट तो नागिन की भी नहीं बजती थी, फिर गाना आता था, जिनको स्किप करना इतना आसान नहीं था, स्किप करो तो आगे वो टू की स्पीड पे आगे करके पर आगे लेके जाओ, ऐसा डायरेक्ट जंप नहीं कर सकते थे। सिक्वेंशियल एक्सेस मेमोरी होती थी, कार्टेज टेप उसको बोला करते हैं, उस चलाने के लिए कार्टेज वीडियो कैसेट्स को वीसीआर डिवाइस था, वीडियो कैसेट रिकॉर्डर डिवाइस हुआ करते थे आपके ये पहले, ठीक है ना। हाँ कैसेट डालते, गोल कैसेट नहीं, वो तो सीडी होती थी, गोल कैसेट तो चौरस कैसेट होती थी, वो शायद आपने देखी भी नहीं होगी, बहुत ही रेयर देखी होगी किसी ने। वीसीआर कैसेट देखी है किसी ने? सर ईथरनेट क्या होता है? लैन को ईथरनेट बोलते हैं बेटा, लोकल एरिया नेटवर्क। चिंता ना करो, आगे इंटरनेट का टॉपिक आएगा। डेली शाम को छः बजे ये क्लास होती है, इस क्लास को जरूर इसमें आना, एक एक कंसेप्ट क्लियर होता जाएगा आपका, अगर आप बिल्कुल नए हो तो। ये मेरा वादा है, कंसेप्ट क्लियर तो होगा ही होगा, याद करके चले जाओगे, किसी को पढ़ाने लग जाओगे कंप्यूटर आप लोग। इतना पढ़ा दूंगा मैं आपको कि आप किसी के आगे, और का तो मुझे पता नहीं, पर आप इतने कॉन्फिडेंस से किसी को कह दोगे कंप्यूटर, अरे यार वो कोई सब्जेक्ट है, पढ़ा देंगे हम, पढ़ा देंगे, पढ़ाने लग जाओगे, ऑफलाइन टीचर बन जाओगे। तो मैं कह रहा हूँ ऑफलाइन ऑनलाइन जहाँ पढ़ाने लग जाओगे, ये मेरी पक्की बात है, वादा है तुम्हारे से। चलिए तो आज के इस सेशन को मैं यहीं पे वाइंड अप कर रहा हूँ, ठीक है ना। ये बाकी चीज़ें मैं कल पढ़ाऊंगा और ये आपके लिए क्वेश्चन छोड़ के जा रहा हूँ कि फ्लैश ड्राइव क्या होता है, आप होमवर्क में क्वेश्चन बताइएगा। आज का सेशन इतना ही है, सभी को राधे राधे डियर, ठीक है ना। मेरा आप लोग टेलीग्राम हैंडल सारे के सारे जरूर ज्वाइन कर लेना, वो क्या है, Sunil Sir testbook, ठीक है ना। इस क्लास का पीडीएफ आपको मैं यहाँ पे दे दूंगा। इसके अलावा कोई भी कोर्स लेना हो तो मेरा कूपन कोड जरूर यूज़ करना, that is S U N I L B, Sunil B, जिससे आप लोगों को मैक्सिमम डिस्काउंट मिल सके, ठीक है ना। चलिए, thank you so much, stay happy and stay healthy, ठीक है ना। हाँ जी, पोर्ट से ही मोडेम को कनेक्ट करते हैं ताकि आपका इंटरनेट जो है ना वो चल जाए। एक मोडेम में तार लगती है, एक ईथरनेट पोर्ट में लग के फिर आपका इंटरनेट चल जाता है, ठीक है, लैन केबल। चलिए, राधे राधे। सेशन कैसा था अपना फीडबैक आप लोग जरूर देना मुझे, जिससे मुझे बड़ी एनर्जी मिलती है। और टेस्ट बुक चैनल से जुड़े रहना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लेना।